एक ऐसा तपस्वी, एक ऐसा अवधूत पृथ्वी पर भेजा गया है जिसका नाम है नरों में इंद्र Narendra Modi. बारंबार नमन है। जय श्री महाकाल। ऐ मेरे उज्जैन वासियों, मैं नमन करता हूं इस पावन धरा को। और आज देवगण अवलोकन कर रहे हैं देवलोक से कि वाह भैया वाह, उज्जैन जो पुरातन नगरी है, जो सनातन नगरी है, उस पावन नगरी में ये कौन है जो शिव के वरद पुत्र ऐसा कुछ कर रहे हैं जो बहुत ऐतिहासिक है। उस ऐतिहासिक को करने के लिए एक ऐसा तपस्वी, एक ऐसा अवधूत पृथ्वी पर भेजा गया है जिसका नाम है नरों में इंद्र Narendra Modi. बारंबार नमन है। संगीत और आध्यात्म को एक साथ लाना ये ख्वाब था हम लोगों के लिए। संतों को, संगीत को और मंदिरों को, प्रांगणों को, आध्यात्म को इकट्ठा कर देना ये हम लोगों के लिए कल्पना थी। अब मूर्त हो रहा है। मैं उनको नमन करते हुए मंचासीन जितने भी महामूर्तियां बैठी हैं उनको भी नमन करता हूं। हमारे बहुत ही कर्मठ और आदरणीय मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश शिवराज सिंह चौहान, उनको भी बारंबार धन्यवाद और शुभकामनाएं। श्री महाकाल लोक उज्जैन, ये समझ लीजिए इस पृथ्वी पर कुछ ऐसी नगरी बसी जो सप्त ऋषियों ने बसाई थी, उनमें से एक है। ऊपर से राजाओं के राजा मेरे महाकाल, मेरे महादेव सबको आशीर्वाद दे रहे हैं। और मेरी दृष्टि में तो साहब इस वक्त मेरे महादेव बैठे हैं ये जन, जन समूह बनकर। अगर ये दुनिया है इस वक्त तो, तो ये महाकाल ही है, ये मेरे महादेव ही हैं जो जनाधिक्य बनकर बैठे हुए हैं। बारंबार नमन है इस धरती को। मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग को मैं धन्यवाद देता हूं कि मेरे महादेव ने हमको चुना और आपका हम पर विश्वास रहा। हमने लिखा, कंपोज किया और गाया है। आप सभी का आशीर्वाद इसी प्रकार से बना रहे और संगीत और अध्यात्म एक साथ हमारी संततियों को और संस्कृति को बचाएगा, ये वचन रखिए याद। हम रहते फिल्मों में हैं लेकिन जीते इल्मों में हैं। हरिओम, जय श्री महाकाल।
धन्यवाद श्री kailash kher जी।